तो नमस्कार दोस्तों क्या आप अपने दोस्तों को वाटसप पर टैग करना चाहते हैं और टैग नहीं कर पाते तो आइए सीखते हैं कि वाटसप पर अपने दोस्तों को कैसे टैग करें सिर्फ दो मिनट में सीखेंगे कि WhatsApp पर अपने दोस्तों को कैसे tag करें, अपने दोस्तों को कैसे mention करें तो आईए दोस्तों सीखते हैं कि WhatsApp पर tag कैसे किया जाता है, WhatsApp पर अपने friend को mention कैसे किया जाता है तो simply आपको अपना WhatsApp app open करना है, WhatsApp app open हो गया है, अब WhatsApp app में जहां भी जिस भी group में आपको अपने friend को tag करना है, उस group को आप select कर लीजिए, जैसे कि मैंने ये group select कर लिया है, और इस group में आप उपर type करके या भी देख सकते हैं, कि इस group में कितने member हैं, इस group में जितने member हैं, उन tag कर सकते हैं, एक साथ एक को, दो को, तीन को, चार को, जितने भी लोग चाहें, आप tag कर सकते हैं, एक तो normal तरीका होता है, किसी भी group में बात करने का, जैसे कि high answer, मैंने ये लिखके भेज दिया, तो ऐसे हो गया, अब एक tag करने का तरीका होता है, जिससे सिर्फ special message जाता है, एक special person को, वो उसे mention हो जाता है, तो हम यहाँ simply add rate of, का sign, click करेंगे, और देखिए कि हमारे सामने list खुल के आ जाती है, members की, आपको जिस जिसको select करना है, select कर लीजिए, जिसको भी आपको tag करना है, अगर मान लीजिए, और भी एक बंदे को tag करना है, तो फिर से add करेंगे, औ और लोगों को ऐसे add कर लेते हैं, फिर आप उसके बाद message कोई भी आप tag कर दीजिए, कैसे हो, भाई लोग, इस तरह आप इसको भेज सकते हैं, तो आपने simply तरीके से सीख लिया, कि आपको tag कैसे करना है, और अब हम बैक करते हैं, तो दोस्तों, आपको अब पता ही चल गया होगा कि WhatsApp पर tag कैसे करना है, तो दोस्तों, क्या आपको या जानकारी पहले से थी, अगर हाँ, तो कमेंट में करके जरूर बताएं, और आपको या जानकारी कैसी लगी, हमें कमेंट करके जरूर बताएं, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और ही इस प्रकार की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें, धन्यवाद.